हेलो बच्छो आपसे लोग अच्छे हैं चली ठीक है आज हम लोग अच्छा बारे कि रियसाइन विज्ञान में चैप्टर नंबर तीन इलेक्ट्रो केमिस्ट्री से आज जो टॉपिक पढ़ेंगे उस टॉपिक का नाम है मानक सिल भीभाव, टी नौट ऑफ सिल और अभुग काता बच्छ एक कि न ग्जोड़ रेक्ट्रेशा के लिए चली एक ची जो हम लोग इस पर टॉपिक पे डिसकर इंगे ठीक, सबसे पहले आप लोग यह बताएं अगर कोई भी सिल है सिल का जो हमें ॸ solamente watered निकालना होता है तो उसके ली हम लोग कॉन सा फॉर्मूला करते है नसमी करड़ का, मैंने आपको पहले भी बताया था, कि किसी भी सिल्कागर EMF निकालना है, तो सबसे EGV क्या होता है, नसमी करड़, ठीक है, तो नसमी करड़ है, ठीक, क्या होता है, E से इस्वेल टू क्या होता है, E not of cell, minus 2.303RT upon NF, into log based in Q, ठीक, जहाँ पर की होता है, अब यह भागफल होता है, F क्या है, Faradon, E, N क्या है, Electron, मुख इलेक्रानों की संख्या होती है, R क्या होता है, Redber Constant होता है, T, Temperature है, E not of cell क्या होता है, यह सेल का माना कप्चनिवा होता है, जबकि E सेल क्या होता है, यह होता, EMF, Electromotive Force of Cell, ठीक, चलिए, अब लोग इसको स्टार् पर, constant temperature मतलब यहां पर कोई temperature होगा, फिक्स होगा, माल लेते हैं, यहां पर जो temperature है, वो 298 Kelvin है, क्या है, मैंने यहां पर temperature क्या कर दिया, फिक्स कर दिया, जब कोई भी cell निसिता पर अबख्रिया करता है, तो उसका जो EMF होता है, वो क्या हो जाता है, सून ने हो जाता है, क्या जिंक की रोड है, और यहां पर क्या है, कौपर की रोड है, और उसके बाद क्या हो रहा है, इनको हमने रिक गैलवॉनमीटर से जूड दिया है, ठीक है, और इसको हमने salt बिल से attach कर दिया है, ठीक, अच्छा, चलिए, हो क्या रहा है, यहां के temperature क्या कर दियागा है, 298 Kelvin है, जीन कायां और फॉपर, ओके, अब आप लोग हमको एक बात यह बताएं, कि जब कोई भी अप्रिया इस्थिरताप मान पर होता है, तो क्या होता है, वो कुछ समय के बाद साम्यावस्ता धार कर लेगी, ठीक, कहने मतलब यह है, कि यहां पर जो सेल है, वो इस्थिरताप पर जरप साम्यावस्ता धार करेगी, एस्थिरताप मन पर राद कर लेगी, अपर तो क्या होगा, मतलब यह है, यहां पर जिन कायाट हो, पहले तो स्काटिंग में क्या होगा, क्या हु suggests, कंुछ समय के बाद यहां और यह जिन कायन की संख्या है, और यहाँ पर जो copper ion की संख्या है वो क्या होगे सामान हो जाएंगे ठीक है क्या होगा एक सामान quantity में आ जाएंगे और उस इस्थीत को क्या बोला जाता है साम्यावस्था और इस्थीत को क्या बोलता है साम्यावस्था जब कोई भी सिल साम्यावस्था पर आ जाता है तो उसक जो EMF होता है, इलेक्ट्रमोटी फोर्स होता है, वो क्या हो जाता है, जीरो, क्या हो जाता है, जीरो, मतलब इसल क्या हो जाएगा, सूने हो जाएगा, कब, जब हमारा सिल कौन सी अवस्था को धार कर लेगा, साम्य अवस्था, बस समझ में आ गए, ठीक, तो जब हमारा सिल सा के बराबर हो जाएगा इसको क्या बोलते हैं साम के इस तरहंगी तो बोलते हैं अच्छा बुक में क्या होगा आपको केस्ती के फॉर पर मिलेगा मतलब अगर चाहे तो यहां कहां पर केसी भी लग सकते हैं कोई दिख्कत नहीं है ठेक है चलिए अच्छा साम इस्तीलाँ यह साम्या वस्था में स्याम्या वस्था में जो सेल का एम मध होता है यहाँ क्या का सिपावर हो जाएगा सुन्ह के बराबर हो जाएगा और जो हमारा जोर हमारा है यह यह भागफल है। सब्सके बराबर हो जाएगा बर्यस इसमें क्या कश परिवर्तन आहें फेरू करना edible तो हम लोग और यो ändा फुट करते हैं। E0 of cell minus 2.303 RT upon NF into log और ये क्या हो जाएगा Q की जगह पर K equation आप लोग इसको चाहे तो K C विराइट कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं अब आप लोग ये बताएं ये पूरा का पूरा matter क्या है minus पह है ये क्या है प्लस में है अगर मैं इसको पच्छांतर करूंगा तो ये नहीं हो जाएगा 2.303 RT upon NF into log की इक्क्वेशन इसको एक इसके बराबर हो जाएगा E0 of cell होगी नहीं होगा? हो जाएगा ना ठिक अब इसके बाद हम क्या करना है इसके बाद हम लोग ये करेंगे कि यहां पर जो हमारा value दिया हुआ है 2.303RT अगर यहां पर temperature 298 दिया हुआ है तो क्या करेंगे? इसको हम calculate करेंगे क्या करेंगे इसको? calculate करेंगे तो जब हम इसको calculate करेंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा? 0.599 के बराबर हो जाएगा होगा कि नहीं होगा? इनके मान रखें मान रखते हैं बहुत दो जो सम्मलो 3.0.3R का मान क्या होता है? आप लोगों को पिछले equation बता दिया गया था R जो सम्मलो 0.3 गुल पे temperature कितना दिया हुआ है? 298 अपान N की value हम लोग नहीं रखेंगे ठीक? क्यों क्यों कि वहाँ पर मुक्ति लख्टानों की संख्या भिन्न भिन्न अप्रियाओं में भिन्न होनती है ठीक है? तो N को ऐसे बना रहे जाते हैं और F की value राइट कर जाते हैं ये हो जाएगा 6, 9, 5, double, 0 into log की equation जीरो जशंबलोग 0, 5, 9 upon N into log base 10 की equation के बराबर होगा की नहीं होगा? ये इसके बराबर हो जाएगा की नहीं हो जाएगा? ठीक है? यही हमारा क्या हो जाएगा? E not of self और की equation मतलब साम इस्तिरांग में यही हमारा क्या हो जाएगा? पूर करते हैं और पर श्रब स्किंद्स कंगी उसके लिए मुझे करण थोड़ाउ रिस करना पड़ेगा थीक है कि आख देखंगे कि यहां तक तक समझ में आ गया फिजए इसको उठाता हूं कि इसको मैं उठा रहा हूँ यह है E not of cell is equal to 0,59 upon n into log k patient. अब देखिए, अगर मैं इसको one side में write करूं, रखा रहने जों, तो यह क्या होगा, पच्छांतर होकर इधर आ जाएगा, तो यह होगा E not of cell into n upon 0,59 बरावर log k patient. यही हमारा क्या है, मानक सिल्विभाव और अभधिया साम इस्थिरांत में संबन, ठीक है, कब यह formula dry होगा, आप समझ रहना यह 298 पर हुआ है, क्यों, जब 298 हुआ दा तो हमने उनके मान write कर दिये थे, अगर यहाँ पर जो temperature है, वो 298 ना होकर के कुछ और होता है, तो क्या हो formula क्या हो जाएगा, other temperature, मैं write कर देता हूँ, other temperature पर जो हो जाएगा, यह होगा, e naught of cell into n into f, अपान, यह हो जाएगा, दो जो समलो, 303 rt is equal to log base 10 k equation, बात समझ में आगे, other temperature का मतलब क्या होता, अगर वहाँ पे two temperature है, वो 25 degree Celsius है 298, Kelvin ना होगा, कोई और होगा, तो यहाँ पर हमने क्या कर देंगे, value को put कर देंगे, ठीक है, बात समझ में आगे, यह है हमारा मानक, cell भाव, और अभगिया सामिस्तरांक में relation, अगर आप चाहें, तो यहाँ पर k equation की क्या राइट कर सकते हैं, केसी, मैं यही पर erase करके, यहाँ पर केसी राइट कर देता हूँ, ठीक है, यह कुछ अलग नहीं है, वही है, बात समर में आई, ठीक, यह हमें मेरे कल में क्या करेंगे, help करेंगे, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, एक्जाम में पूछ लेता है, कि कोई सिल है, उसका मानक सिल भी भौ यह दिया हुआ है, तो उसका सामिस्तिरांग याद करें, तो वहाँ पर हमको यह formula बहुत ही help करेगा, ठीक भी है, चलिए, हम लोग आपसे मिलते हैं, अब नेक्स वीडियो में, नेक्स टॉपिक के साथ, अब ते के लिए, बाइ-बाइ- झाल, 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 झाल.